जाए ही इन जाए महाराश्टार्ट श्री धर्में रेजादब जी धर्में रेजादब जी धन्यवार सवापती मोदे अठारवी लोकसभा की निर्वाचन के बाद और इस नए संसद वहन के बनने के बाद आज मैं पहली बार बूलने के लिए खड़ा वुआ हूँ आपने मुझे मुझे मौका दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ सवापती जी सबसे पहले सद्दे नेता जी को मैं नमन करना चाहता हूँ जिन्होंने अपने संगर्स अपनी हिम्मस सहस और अपने पूरे जीवन की तफस्या समाज के उत्थान के लिए देश और तपदेश की तरक्की के लिए और समाज के हर व्यक्ति की तरक्की और खुसाली के लिए उन्होंने जो अपना पूरा जीवन समर्पित किया है सबसे पहले मैं आपके माद्यमस उनको नमन करना चाहता हूँ मानी सवापती मोहद है सद्दे नेता जी ने हम लोगो अपने समाजवादी बिरासत में इनसाफ और इनसानियत नयाय और हक्की लड़ाई करना सिखाया है उस लड़ाई को हम लोग बखुबी अपने नेता अगणी अख्रीश श्यादव जी के नितुत में सांदार तरीके से उस बिरासत को न केवर लड़ रहे हैं बलकि नेता जी के हर सपने को पूरा करने तक हम लोग चुप बैठने वाले नहीं हैं सवापती मोद है बजट एक ब्यापक विसे है और जब इस विसे के वारे में सोचते हैं तो समझ में नहीं आ रहा कि कहां से सुरू करें क्योंकि देश में आज कोई वर्ग नहीं वच्छा है कुछ चुनिंदा और द्योग पतियों के बारे में बात नहीं करूंगा लेकिन देश के 140 करोड़ लोगों में से कम से कम 95 फीस्दी लोग ऐसे हैं जो आज पूरी तरह से बरबाद है एंडिये की ये सरकार 11 बजट पेस कर रही है लेकिन इस 11 बजट के बावजूद अगर मैं देखता हूँ तो समाज की जो गरीबों के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी चीज़े है स्वास्त का है तो स्वास्त 2324 में बजट घटा दिया है किसानों का बजट जहां यूपिये के सरकार के समय 2014 तक 5.5 था वहीं 24 आते आते ही ये 3.15 रह गया है सिच्छा का बजट जहां 2013 में 4.77 था आज तेज 24 आते आते ही ये 0.5 परसेंट रह गया है इसी तरह से जितनी भी जरूरी चीज़े है सभापती मौदे मुझे कहने में कोई संकोच नहीं ये जो बीजेपी की एंडिये की सरकार है ये सरकार पूरी तरह से गरीब बिरोदी किसान बिरोदी नौजमान बिरोदी बुनकर बिरोदी चात बिरोदी धलित बिरोदी पिछडा बिरोदी मजदूर विरोधी जितनी भी अगर उपादियां दी जाएंगी सभापती महोदे वो कम है और मैं कोई राजनेतिक भासर नहीं दे रहा हूँ मैं उधारार साइथ आपको जब नमबर आए तो बोल देना और हमें पता है आपका नमबर भी नहीं आएगा आपकी पार्टी में ये भी पता है हमें सभापती महोदे सद्धे नेता जी ने हमेशा कहा है कि चुनाओं में या जनता के बीच किया हुआ वादा अगर आप पूरा नहीं करते हैं बो भी एक सबसे बड़ा ब्रस्टा चार है और उस ब्रस्टा चार में अगर किसी ने वर्ड रिकॉर्ड बनाया है तो बीजेपी की और एंडिये की सरकार ने बनाया है सभापती मौदे 2014 के चुनाओं के समय प्रदान मंत्री जी ने वादे किये कि दो करोर रोजगार हर साल मिलेंगे श्वामी नाथन जी जिनको भार अर्द दिया सरकार को मैं धन्यवाद देता हूँ लेकिन वो धन्यवाद अधूरा है जब तक उनकी सिपार्सों को नहीं मानते हो दो हजार साथ आठ से लगातार मांग चल लए है देश में कि श्वामी नाथन जी की जो सिपारस से किसानों को डेड़ गुना समर्तन मूल देने का MSP की गारंटी देने का कानूनी हक और अधिकार देने का उस गारंटी को आज तक नहीं माना आज तक नहीं माना स्वामी नाथन जी को आज तक नहीं माना अधर जी अधर दिस्टर्बना करिए सवापती होता है मेरा टाइम इसमें कानूनी होगा अरे यार बेइमानी से जीता है तो याद़ न बोलो मालूम है कितने बड़े तीरंदाज हो बेइमानो स्वामी नाथन ये कि आपने नहीं मानी MSP आपने लागू नहीं की कितनी बढ़िया बाते कि खाद पर हम सफिटी बढ़ा रहे पहले 50 किलो को 45 किलो फिर 45 किलो को 40 किलो और मुझे लगता है कि एक तीसरा कारकाल पूरे होते होते केवल 10 किलो बचेगा खाद के कटे में से जादा नहीं बचेगा मंडी एक नहीं मनाई आत मत्या इतनी कर रहे हैं किसान और किसान अगर अपने MSP की मांग करते हैं हजारों किसान इहीं दिल्ली की सीमा पर मारे जाते हैं और आप सोचते हो कि आपकी बात को कोई समझेगा नहीं सवापति मोदे नौजवानों को कितना गुम्रा किया गया नौजवानों से कह दिया गया हर साल दो करों रोजगार मैं आज सवाल पूछता हूँ अपने नौजवानों की और से बताएं भारती जिंदा पार्टी के लोगों सरकार में बैठे लोग दस साल आपने राज कर लिया है आखिर बीस करोर नौजवानों को रोजगार कहा है अरे छोड़िये यार अबे कोई नोटिस नहीं लेता तुमें चोड़ो कोई नोटिस नहीं लेगा तुमें बीस करोर नौजवान के रोजगार का हिसाब कहा है आज ग्यार्वे बजट में जब याद आई तो बहुत भी ट्रेनिंग की बात करते हो मैं कहना चाहता हूँ आई आई एम आई आई टी के नौजवानों को रोजगार नहीं दे पा रहे हूँ आप सोचरों इंट्रेंसिब के इस चोटे से सुगूफे से नौजवान खुस होंगे देश के नौजवान खुस होने वाले नहीं है सवापति मौज़ है सिच्छा के मसले पर लगातार बजट घटाये जा रहा है लगातार सरकारी सिच्छा कम की जा रही है और ये BJP की सरकारी की लगातार प्रयास है कि नौज़वान सिच्छत होंगे तो सवाल पूछेंगे देश की JNU से लेके, BHU से लेके, MSU से लेके जितने बड़े संस्थानें, सारे संस्थानों को बरबात कर दिया है एक भी दलित, एक भी पिछले, कई आपका बाश्चांसन नहीं है लगातार जितने भी आपके प्रोफसर, अस्योशेट प्रोफसर, असिटेंट प्रोफसर कि न्युक्तियों में, RSS का जब तक कोई फंडामेंटल कोर्स नहीं करेगा, बेसिक कोर्स तब तक उसकी न्युक्ति नहीं होगी, आपके सुसरे देश नहीं देख रहा है नौजवान UGC का बजट, UGC का बजट लगातार कम किया जा रहा है मेरा खुला अरोप है सरकार पर, कि ये सरकार सिच्चा को प्राइवेट करके, सिच्चा को मुट्टी भरो द्योगबतियों के हातों में देखे, सिच्चा को चुनिनना लोगों के हातों में देखे देश के 140 करोल जिसमें मैं समस्ता हूं 90 फिच्च भी लोग गरीब हैं, उन गरीबों के हातों सिच्चा को च्छिनने का, ये जो आपकी सरकार सर्डेंट कर रही है इसके लिए हम लोग इस मुक्य बे बिरोद करते हैं, लगातार फीस बढ़ा रहे हैं, सिच्चकों की कमी है, रोजगार आप दे नहीं पा रहे हो सामाजे का समानता सवापती मोद है, 2014 में जिस समय सरकार बनी थी एंडिये की, उस समय देश की जितने भी जो आर्थिक चीजें थी, जो बेल्ट थी, उसमें पिछणों की हैसियत सस्ता फिजदी थी, सत्रे फिजदी, सेविंटीन और आज, दस साल की एंडिये की सरकार के बाद, पिछणों की आर्थिक हैसियत हो गई है, केवल नो फिजदी, मैं कहना चाहता हूँ चिनोती के साथ, बित मंत्री अपने जवाब में बता दे, अनुसूचे जनजाती का एक भी ब्यक्ति देश में अरपती हो तो बता दो, ए पारी दबाद नहीं रुकेगी, सवाब पती महोता है, जब जब पीजेपी की सरकार, जब जब पीजेपी की लोग विपच्च में रहे, तो OPS की बाते किए, दर्स साल से आफ सत्ता चड़ा रहे हो, ग्यारों बजट पेस कर रहे हो, पूरा देश आज OPS के लिए सरकारी कर पंचारी परिसान है, कहीं OPS की चर्चा नहीं है, पुरानी पेंसन की कोई चर्चा नहीं है, सवाबपती महोदया, पुरानी पेंसन तो पुरानी पेंसन, हम मांग करते हैं, बहुत बड़े राश्च वक्त आप बनते हो, मैं मांग करता हूँ, देश के पैरा मिलिटरी फोर गए इसी तरह से सवापति मोद है देश के अंदर बहुत से ऐसे संविधा करमचारी एक से बढ़िया फारमूला अब कानूनन मंडला योग लागू हो गया तो कैसे पिछड़े उदलितों को रोके तो संविधा करमी संविधा करमी की प्राइवेट कंपनी प्राइवेट आप सोर्सिंग के कारण से देश के सारे दलित सारे पिछड़े सारे आदिवासी आपकी सेवाँ से बाहर हो गए उनके पास कोई कानूनी हक नहीं तो यह जो आरचण को खतम करने के तरह तरह के जो आप लोग सड़ेंट अपना रहे हो इस सड़ेंटरों को देश का जन्मानस करेंगे इसी तरह सवापती मोद है हमां मांग करते हैं आप सोचिए उत्रपदेश अकेले के अंदर देश के आशालात मुझे नहीं पता और बश्तर होंगी अकेले उत्रपदेश में एक हजार से ज्यादा सिक्षा मित्र आत्म हत्या कर चुगे सवापती मोद है कोई सरकार आपकी आसा बहुएं, आपकी ये रसोया मेलाएं, आपकी आंगनवारी, पंचाइश साहक, रोजगार सेवक, मैं समझता हूँ सभापती मौद है, यहां बैटे हर सदस्य के पास, इनके छेतरों का ये डेलिएसन जरूर मिलता होगा, और मांग करता होगा, कि कम से का हमारा मां दे बढ़ाए जाए, हमें इस्थाई किया जाए, सभापती मौद है, इसके लिए, सभापती मौद है, मेरे पार्टी के किसी भी मेंबर से कम कर लेंगे टाइम, मेरा टाइम बढ़ा दिए, कोई भी मेंबर हमादे दे देंगे टाइम, इसलिए सभापती मौद है, इन सभी स मस्याओं के इसलिए मैं आप से कहना चाहता हूं कि इनका समाधान करिए और नहीं समाधान करेंगे तो अभी तो बैसाकी पे बन गए बिहार और अंध्रा को पैकिस देखें देखें पर देश में कितने राज्यों को पैकिस देपाऊगे अरे बित मंत्री जी उत्तर हो गई कि एक भी उत्तर प्रदेश का एक बार भी नाम नहीं आया सवापती मोदे इसे मैं आज इस मोगे बस सवापती मोदे देश के गरीबों किसानों नौजवानों ब्यापारियों बुनकरों सभी की और से कहना चाहता हूं ये बजट देश विरूदी बजट है कोच समस स्याओं के लिए सभापती मोदेश सम्मेदल सीलता के साथ मैं काऊंगा सरकार को विचार करना चाहिए सद्धे नेता जी जब रच्छा मंती थे उन्होंने ब्युस्ता दी थी कि देश के अंदर जो भी सैनिक सईद हुए उनको सभसमान उनके घरों पे जाके राश्टी सम् आरे आपको कुछ नहीं पता है आरे यहीं तुमारे सैनिकों के लिए यहीं तुमारा भाव है आप बोले सभापती मोदेश मेरा अनलोध है अगनिवीर की योजना खत्म की जाए ये चार साल के सैनिक से देश की उतनी मजबूत रच्छा नहीं हो सकती नوجवानों को गुमरा करके के बैस चार साल उनने दो ना साथ साल तक रिटार्मेंट चार साल बाथ ऑु कहां नो किरें दूरेंगे इसे मेरी मांगे अगे अगनिवीर की ज़वे इधना कवी साथी सात मेरी एक मांगो और है कि जो सईदोंelli की सहदत इस्तल है उसको सईद स्थल के तोर पर । डबल यापूरी किन वबी की जाती है थोड़ा समय अपने छीत के वारे में कओ ऊगा हुआ अंगे हमारे नेता मांई रामुर्ति वर्मा जी ने भी जो बाड की समस्या हैimalρεक्श जो शमस्या विहार में है नेपाल से पानी छोड़ने की वही समस्या उत्तव देश की बीया में और ब पूरी की पूरी समस्या है गागरा की जब आती है तो मैं समस्ता हूं इन जिलों के लाखों लोगों को तैसरेस करके चली जाती है जितना विकास होता है सवापती मोध है बरसाथ के समय वो सारा का सारा विकास पूरी तरह से खदम हो जाता है इसे मेरी मांग है केंट की सरकार स कि बजट आप पास कर रहे हो तो कम से कम उत्तरपदेश इतनी नफरत ना करो दो बार तो तो अत्तरपदेश की दमपई बैठे थे और तब भी ये बित्मंत्री जी हसरे इनक्या भी आता है बार तो जाती होगी महराज जिन बस्ता तो नहीं होगा कुछी नगर बस्ता नहीं ह हमारे उत्तरपदेश के प्रभाविते तो बिहार की तरह से एक पैकेज हमारे उत्तरपदेश के लिए भी दे दो कम से इतना तो कहने हिम्मत रखो केबल चीखने के लिए बैठे सब के सब इस सबापती महुद है, दूसरा एक मैं बात हमसे पूर जो सांसर रहे हमारे आजम कि अभी उस पर एक भी पैसे का बजट कावंटन नहीं है नहीं है बजट कावंटन आप ही तो साइन कियो निर्मला जी ने तो किया नहीं होगा आप ही ने किया होगा तो सभापती मौद है उस पर बजट भी आए उस पर बजट भी आना झाये दूसरा सभापती मौद है ये जो समस्या है बारवाली मैं समझता हूं कोई अकेले मेरी नहीं है, मेरे अकेले च्छित की नहीं है जो भी सम्मेदन सील ब्रक्ति होगा इस पर जरूर कमीता से सोचेगा उसको सोचे, इसी के साथ मैं अपनी पार्टी के और से इस जन बिरोदी बजट का पुर्जोर बिरोद करता हूं, बहुत बहुत ध्यवाद स्री सुक्दिव बगज़ असंसदी है मानिवर, मेरा निवेदन रहेगा वैसे तो भासा सेली हमें सभी को ठीक करनी चाहिए लेकिन अगर कहीं ये सब्द आ गया हो अगर कहीं ये सब्द कारवाई में आ गया हो तो मानिवर, मेरा निवेदन है उसे हटा दिया जाना चाहिए देख लगए अबढ़ काहाँ येध beetle को ठीक करनी येदन है अबढ़ को